नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel CAREER_POINT पे। मैं mukesh kumar आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, मैं लगातार स्टेट का जो रिजल्ट है इसका मांग कर रहे हैं और ये जो मामला तो अभी तो अभी तो कोर्ट में है और इसके जो सरकार जो इतनी गलत जो नीतियाँ अपना रही है, जो गलत काम कर रही है, और क्या बतावें, मतलब कि सरकार को शर्म नहीं आती है कि इतने बच्चों को, लाखों जो बच्चे हैं जिसका ये भविष्य जो बर्बाद कर रही है और जो रिटायर शिक्षक है इसको जो बहाल कर रहे हैं, ये कहाँ से उचित है, आपको दिख रहा है, बताइए। अब देखिए क्या क्या यहाँ पे दिया गया है। यहाँ से थोड़ा सा एक न्यूज़ है कि STET RESULT घोषित करने की मांग, और ये मधेपुरा का न्यूज़ है। चलिए देखते हैं क्या क्या इसमें कहा गया है, थोड़ा सा हम लोग इसका विरोध करने का प्रयास करते हैं। चलिए देखते हैं क्या कहा रहा है। बिहार के सरकारी माध्यमिक व उच्च माध्यमिक स्कूलों में रिटायर शिक्षकों की सेवा लेने के शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को सरकार के सैद्धांतिक सहमति के बाद बीएड पास अभ्यर्थी असमंजस में हैं। अब देखिए, अब जो रिटायर शिक्षक हैं जिनका अब रिटायर कर गए बेचारा हैं, अब उनको बारे में कुछ गलत नहीं बोलना चाहिए, लेकिन अब क्या किया जाए हैं, ऐसे जो बूढ़े लोग जो रिटायर हो गए हैं वो क्या पढ़ाएंगे स्कूल में जा कर के, हैं, जो उनके अब सही से खड़ा नहीं हो सकते हैं वो अब स्कूल, स्कूल में पढ़ाएंगे। और जो युवा है जो घर में बैठ के टाइम पास कर रहा है, है, जिसके पास जो नई शक्ति है, नई ऊर्जा है, नया खून है, वो जाकर पढ़ाता कि वो जो बूढ़े जो खड़े नहीं हो सकते हैं अभी बढ़िया से, अब वो फिर से टीचर बनाएंगे उसको। कितनी गलत बात है। आगे है कि शिक्षा विभाग के इस फैसले का अभ्यर्थियों ने विरोध किया है। विरोध क्या, इसका तो महाआंदोलन करेंगे, रुक जाइए, महाआंदोलन करेंगे और आप लोग भी इसमें साथ दीजिएगा, समझे ना। और मैं लगातार विरोध कर रहा हूँ इस पर, ठीक है। एस एफ आई ने विश्वविद्यालय प्रभारी तारंग तनय ने शिक्षा विभाग के इस आदेश को दुर्भाग्यपूर्ण बताया है। बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, सभी बच्चे के लाइफ के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। ये सरकार है या फिर क्या है? हुँ? आगे है कि उन्होंने कहा कि STET 2012 क्वालिफाई व STET 2019 रिजल्ट के इंतजार में लाखों ट्रेंड स्टूडेंट के रहते हुए सेवानिवृत्त शिक्षकों को बहाल करना कहीं से उचित नहीं है। एकदम अनुचित है यार, उचित कहाँ से है ये, कहाँ से घटिया सरकार बन गई है, सभी को लाइफ बर्बाद कर रही है, हैं? निकम्मी सरकार। लाखों ट्रेंड अभ्यर्थी होने के बाद ऐसा निर्णय सही नहीं है। हैं? सरकार ने 37,000 से अधिक रिक्तियों के विरुद्ध शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 और ऑनलाइन मोड में लिया था। बताइए, ऑफलाइन में लिया था, इसका मन नहीं भरा, कहा कि क्वेश्चन आउट हो गया है, हैं? और जो लड़का है पागल, वो गधा है, वो भी तो इसने है, किसी का कम नंबर आता आ जाता है, केस कर देता है। बताइए, उससे बड़ा निकम्मा कौन होगा, नालायक। आगे कह रहा है कि जिसका रिजल्ट अभी तक लंबित है, STET के रिजल्ट के बाद लाखों बीएड कर चुके छात्र बिहार के हाई स्कूलों में शिक्षक बनने के योग्य हो जाएंगे, बावजूद रिटायर शिक्षकों की रिटायर शिक्षकों की सेवा लेना कहीं से उचित नहीं है, बिल्कुल उचित नहीं है। शिक्षक बनने का सपना संजोए छात्र निराश। शिक्षा विभाग द्वारा 9 फरवरी को जारी आदेश से लाखों एसटीटी अभ्यर्थी असमंजस में है। और मैंने इस इस पे वीडियो भी बनाया था कि अभी शिक्षा विभाग के द्वारा लेटर जारी किया गया जिसमें बताया गया है कि जो सेवानिवृत्त जो शिक्षक हैं उनको फिर से मतलब संविदा पे बहाल किया जाएगा, जो अब मतलब कि ऊपर जाने वाले हैं उनको अब टीचर बनाया जाएगा। बताइए, और जो बच्चे घर में बैठे हैं इतना मेहनत करके जो एस टी टी पास करेंगे, हैं, इतना जो दिन रात मेहनत किए हैं, जो नए युवा हैं उस वो घर में टाइम पास कर रहे हैं। ये तो हमारी सरकार है। सरकार बूढ़ा हो गई तो बूढ़े को बनाएगा, इसलिए जवान को बनाना चाहिए था सरकार, तब जवान को बनाता। बना दिए मुख्यमंत्री बूढ़ा को तो अब झेलिए। लाखों एस टी टी के अभ्यर्थी असमंजस में निराश हैं। सारंग तनय ने कहा कि जब एस टी टी पास छात्र उपलब्ध हैं, ऐसे में रिटायर्ड शिक्षकों की सेवा लेना उनके रोजगार के अवसर को समाप्त करने के जैसा है। हमारा अवसर तो पूरा समाप्त ही कर दिया है, जैसा क्या है समाप्त हो गया है। एस एफ आई के विश्वविद्यालय प्रभारी सारंग ने सारंग तने ने आंदोलन की चेतावनी देते हुए कहा कि शिक्षा विभाग जल्द इस प्रस्ताव को वापस ले, अन्यथा बीएड छात्र आंदोलन को मजबूर हो जाएंगे। आंदोलन बिना आंदोलन के कुछ हो ही होता ही नहीं है बिहार में, है ना। यहाँ एक एग्ज़ाम नहीं होता, एग्ज़ाम के अलावा हाई कोर्ट होता है, सुप्रीम कोर्ट होता है, आंदोलन होता है, मारपीट होता है, केस होता है, सब चीज़ होता है, तब जाके फाइनल होता है। ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं है बिहार का कि जो एक एक एग्ज़ाम में क्लियर हो जाए। आगे कह रहा है कि उन्होंने कहा कि आज युवाओं को रोजगार देने की ज़रूरत है। राज्य के प्रशिक्षित, योग्य और अर्हता प्राप्त स्टूडेंट की योग्यता की उपेक्षा कर रिटायर शिक्षकों की बहाली का आदेश वापस करने की मांग है। ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इसको वापस होना चाहिए। सभी बच्चे का लाइफ बर्बाद करके चौपट कर दिया है। कैसा निकम्मी सरकार बन गई है। इसीलिए कहते थे बूढ़ा को बना दिए हो तो फिर बूढ़ा वाला बूढ़े को टीचर बनाएगा, है ना। युवा को बनाता तब ना युवा को बनाता। ठीक है, ठीक है दोस्तों, अब क्या बहुत गुस्सा आता है। और जो केस करता है वो तो महा नालायक आदमी है ही, है ना, और सरकार भी उसी प्रकार की है। चलिए, और देखिए एक बात आपको बता दें कि हमारा What's app group है seven eight five seven eight two four three one zero. ठीक है, ये आपका What's app group है, तो आप ग्रुप से अगर जुड़ना चाहते हैं। और एस टी टी जो तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह है, है ना, तैंतीस हज़ार जो नौ सौ सोलह स्टेट की वैकेंसी आएगी, ठीक है, इसकी क्लास स्टार्ट कर रहे हैं इसी आपको इसी इसी मतलब वीक में स्टार्ट होने वाला है स्टेट न्यू वैकेंसी का, ठीक है, तैंतीस हज़ार नौ सौ सोलह वाला। तो जिनको भी अगर ग्रुप में जुड़ना है तो seven eight five seven eight two four three one zero पे आप कॉल कीजिए, आपको ग्रुप में जोड़ लिया जाएगा। और यहाँ पे ग्रुप अलग अलग है, बॉयज़ का अलग है, गर्ल्स का अलग है, ठीक ना। तो जिनको भी ग्रुप में जुड़ना है तो स्टेट बॉयज़ या गर्ल्स लिख करके आप लोग कमेंट कीजिएगा, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है।
हाँ तो और देखिए इस ग्रुप का डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे देंगे, वहाँ से भी आप जुड़ सकते हैं। हाँ हाँ लेकिन वह उसमें ध्यान रखिएगा, गर्ल्स वाला अलग है, बॉय वाला अलग है, ठीक है ना। चलिए, तो ये आपका रहा स्टेट से संबंधित कुछ बातें। अब देखिए 18 फरवरी को अब इसका सुनवाई है स्टेट का। अब रिजल्ट के बारे में 18 फरवरी को ही कुछ हो सकता है। क्या होगा, तारीख पे तारीख मिल रहा है, और क्या होगा, फिर तारीख नहीं देगा। हमें तो नहीं लगता कि कुछ निर्णय इसका आएगा 18 फरवरी को फिर से। तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, मन तो करता है ना, क्या करूं। चलिए ठीक, मिलते हैं फिर बाद में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।